देखो bgmi डेवलपर्स का तो यहाँ पे नशा खत्म नहीं हो रहा है, बट bgmi के न्यू अपडेट के बाद जो लैग कर रहा है भयंकर वाला, उसका तो भाई तुम लोग पूछो ही मत। तो भाई तुम लोगों का ना बहुत बार एक कमेंट आते रहता है, तुम्हारे डिवाइस पे bgmi लैग क्यों नहीं करता। अब जैसे कि भाई तुम लोगों को पता है मैं अपने डिवाइस पे Custom ROM को यूज करता हूँ। तो देखो आज वाले वीडियो पे मैं तुम लोगों को ऐसे दो बेस्ट Gaming custom ROM बताने वाला हूँ, जिसमें कि तुम्हारे डिवाइस में bgmi ज्यादा लैग नहीं होगा, तो उसी का मैं तुम लोगों को बताने वाला हूँ। और हाँ, ये दोनों रोम पे भाई तुम लोगों को अनलॉक हायर एफपीएस वाला सेटिंग मिल जाएगा, जिससे भाई तुम्हारे फोर्टी एफपीएस वाले डिवाइस पे 90 fps को अनलॉक कर सकते हो ये सेटिंग के हेल्प से। बट तुम्हारे डिवाइस पे 120 हर्ट्ज भी होना चाहिए, तो देख लेना। अब बात करते हैं भाई सबसे पहला रोम के बारे में। अब इसका नाम है राइजिंग ओएस। अगर भाई तुम लोगों ने इसका नाम सुना होगा तो अच्छी बात है, नहीं सुना है तो मैं तुम लोगों को बता देता हूँ, ये बहुत ही अच्छा रोम है। ये रोम के न्यू अपडेट के बाद इसका जो परफॉर्मेंस है ना वो नेक्स्ट लेवल हो चुका है। क्या ही परफॉर्मेंस यहाँ पे निकाल के दे रहा है। यहाँ पे भाई मैंने bgmi test किया तो देखो यहाँ पे थोड़ा बहुत लैग कर रहा था, कैसे भी वो लो एंड डिवाइस था, लो एंड डिवाइस में मैं कर रहा था, तो देखो लो एंड डिवाइस पे ज्यादा लैग देखने को नहीं मिला। बाकी तुम्हारे डिवाइस पे अगर अच्छा खासा प्रोसेसर है तो भाई तुम लोग ये रोम को ट्राई करो, बहुत ही अच्छा चलेगा। और इस पे भाई कस्टमाइजेशन तुम्हें भर भर के देखने को मिल जाएगा, कस्टमाइजेशन की कोई कमी नहीं है। अब बात करते हैं भाई ये रोम पे बैटरी बैकअप कैसा होने वाला है। देखो बैटरी बैकअप तो बहुत ही अच्छा दे रहा है, इसके अंदर कोई भी इशू नहीं आ रहा बैटरी बैकअप पे। देखो नॉर्मली उसमें ना बैटरी बहुत ज्यादा कम जाता है। अगर भाई तुम bgmi को खेलोगे 90 fps पे तो यहाँ पे देखो थोड़ा सा बैटरी ज्यादा जा सकता है। और ये रोम पे भाई हीटिंग इशू ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा, बट डिपेंड करता है भाई तुम्हारे डेवलपर ने इसको कैसे क्या ऑप्टिमाइज किया है, तो वो भी देख लेना। अब बात करते हैं भाई अपने नेक्स्ट रोम के बारे में। अब इसका नाम है सी आर डिरॉइड। देखो अभी तक का ये बेस्ट रोम है। अब मुझे पता है ये थोड़ा सा पुराना रोम है, बट इसका जो परफॉर्मेंस है ना वो बहुत ही ओपी है, क्योंकि सी आर डिरॉइड पे ना हर महीने अपडेट वगैरह देखने को मिल जाता है, इसलिए भाई यहाँ पे ये ओपी हो जाता है। और ये रोम को रिकमेंड करने का एक और रीजन है, क्योंकि भाई ये सारे डिवाइस के लिए देखने को मिल जाता है। अब जो मैंने तुम लोगों को स्टार्टिंग पे बताया ना राइजिंग ओएस, वो कुछ ही डिवाइस के लिए होता है जिनमें मतलब प्रोसेसर वगैरह अच्छा होता है ना, उनके लिए अवेलेबल होता है। और ये सी आर डिरॉइड रोम है ना भाई, ये स्पेशली परफॉर्मेंस को लेकर बनाया गया है। ये रोम पे भाई तुमको ज्यादा फीचर्स और कस्टमाइजेशन तुमको ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा, बट इसका जो परफॉर्मेंस है ना वो नेक्स्ट लेवल है। जो मैंने तुम लोगों को स्टार्टिंग पे राइजिंग ओएस बताया ना, उससे भी इसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा, तो तुम लोग इसको ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं इसका बैटरी बैकअप कैसा होने वाला है। देखो बैटरी बैकअप जैसे मैंने तुम लोगों को राइजिंग ओएस का बताया ना, सेम इसका भी देखने को मिल जाता है, क्योंकि देखो एओएसपी का ना सेम ही होता है, एओएसपी पे ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं होता, वो बस MIUI मोड जो यूज करते हैं ना उन पे थोड़ा सा चेंजेस रहता है। और इन केस तुम्हारे डिवाइस के लिए ये रोम अवेलेबल ना हो तो भाई तुम लोग इसके जगह पे इवोल्यूशन एक्स को भी ट्राई कर सकते हो, वो तो भाई मोस्ट ऑफ the device के लिए अवेलेबल होता है, तो तुम लोग उसको ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं भाई ये सारे रोम को तुम लोग फाइंड कहाँ से कर सकते हो अपने डिवाइस के लिए। अब इसके लिए सिंपल तुम लोगों को टेलीग्राम पे चल जाना है, टेलीग्राम पे जाके सर्च करना है जो भी भाई तुम्हारा डिवाइस है। अब जैसे मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए poco f1 update जाके सर्च करूंगा, यहाँ पे देखो अपडेट वाला ग्रुप आ गया। जो भी भाई तुम्हारा डिवाइस हो उसका नाम लिख के यहाँ पे अपडेट लिख के सर्च करना, उसके बाद से ग्रुप आ जाएगा। अगर भाई तुम लोगों को टेलीग्राम पे ना मिले तो भाई तुम यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हो अपने डिवाइस का, वहां पे भाई तुम लोगों को बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। और देखो Custom ROM के साथ अगर तुम लोग रूट भी यूज करते हो ना, तो साथ में भाई तुम लोग ये स्टाइलिक्स परफॉर्मेंस वाला मॉड्यूल भी यूज कर लेना। और ये जो मॉड्यूल है ना भाई तुम लोगों को मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर पे मिल जाएगा, डिस्कॉर्ड सर्वर पे ज्वाइन कर सकते हो।
और अगर भाई तुमको कोई भी इशू हो फाइंड करने में तो भाई तुम लोग मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर पे ज्वाइन करके वहाँ पे भाई मुझे टैग करके पूछ सकते हो। तो डिस्कॉर्ड सर्वर का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से भाई ज्वाइन करके जो भी तुम्हें पूछना है पूछ सकते हो। और अगर custom rom को यूज करने के बाद भी bgmi लैग हो तो देखो bgmi ऑप्टिमाइजेशन का प्रॉब्लम है, तो वो भी देख लेना। बाकी देखो जिनको पता नहीं custom rom होता क्या है, तो भाई देखो मैंने इसके ऊपर एक बार डिटेल में वीडियो बना के रखा है custom rom होता क्या है और इसको तुम फाइंड कहाँ से कर सकते हो, सारा चीज मैंने उस पर बात किया है। तो भाई तुम लोग वो वीडियो को जाके चेक कर सकते हो। और एक और रिक्वेस्ट है यार तुम लोगों से, तुम लोग यार वीडियो तो देखते हो बट यार सब्सक्राइब नहीं करते। मैंने तुम लोगों को यूट्यूब स्टूडियो से पकड़ लिया। अगर भाई मेरा वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो, तो भाई लाइक और सब्सक्राइब कर देना। ऐसे मैं तुम लोगों को फोर्स नहीं कर रहा हूँ, वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। और बताओ आज का वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो भाई वन सेकंड यार लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।